Hello student, welcome to Ashish classes. आज हमारा टॉपिक है बच्चों classification of protein. इससे पहले लेक्चर में हम प्रोटीन के बारे में पढ़ चुके थे, ठीक है। तो आज हमारा टॉपिक रहेगा classification of protein, और प्रोटीन का जो क्लासिफिकेशन करेंगे वो करेंगे हम लोग केमिकल कंपोजिशन के बेस पे, ठीक है। तो हम अगर प्रोटीन की बात करते हैं तो प्रोटीन को तीन पार्ट में क्लासिफाइड किया गया है। पहला सिंपल प्रोटीन, दूसरा कंजुगेटेड प्रोटीन, और तीसरा जो आ जाता है वो हमारा डेरिवेट प्रोटीन्स आ जाता है। तो यहाँ पर इसको तीन भागों में यानी तीन पार्ट में क्लासिफाइड किया गया है। लेकिन उससे पहले अगर आप हैं Class-12th में और लाना चाहते हैं बोर्ड एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स, तो Educazone पब्लिकेशन आपके लिए लेकर आया है Class-12 के सैम्पल पेपर। इन सैम्पल पेपर के अंदर आपको मिलेंगे कुछ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर और कुछ नेक्स्ट एग्जाम यानी 2024 बोर्ड एग्जाम्स के लिए क्वेश्चन पेपर। इन क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करके आप बोर्ड एग्जाम में बहुत ही अच्छे नंबर ला सकते हैं। इन क्वेश्चन पेपर को Educazone पब्लिकेशन की टीम ने बहुत ही अच्छे तरीके से प्रिपेयर किया है, ठीक है। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया, वहां से जाकर के आप इन क्वेश्चन पेपर को परचेज कर सकते हैं। याद रखिएगा Educazone पब्लिकेशन। तो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो क्लासिफिकेशन हम पढ़ रहे थे कि प्रोटीन का क्लासिफिकेशन कैसे होता है। तो यहाँ पर हम पहले सबसे पहले बात कर लेते हैं सिंपल प्रोटीन। अब सिंपल प्रोटीन बच्चों होते क्या हैं, ठीक है। तो सिंपल प्रोटीन होते क्या हैं इसके बारे में हम जानेंगे कि on hydrolysis these protein give alpha amino acid. देखो इंपॉर्टेंट पॉइंट है। देखो सिंपल प्रोटीन, अ, वो प्रोटीन होते हैं जिनका अगर हम हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तो हाइड्रोलाइसिस कराने पर ये अल्फा एमिनो एसिड देते हैं, ठीक है। यानी ऐसे प्रोटीन जो हाइड्रोलाइसिस कराने के बाद में इनका हाइड्रोलाइसिस कराया जाए और उनसे फिर हमें अल्फा एमीन मिल जाए तो फिर वो हमारे सिंपल प्रोटीन हो गए, ठीक है। एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं कौन-कौन से हमारे सिंपल प्रोटीन हैं। जैसे हम एल्बुमिन की बात कर लेते हैं, हम एल्बुमिन, एल्बुमिन प्रोटीन की बात कर लेते हैं बच्चों। तो एल्बुमिन प्रोटीन ऐसा प्रोटीन, ये एक सिंपल प्रोटीन है जो कि क्या होता है, सॉल्युबल इन वाटर, जो कि हमारे वाटर में सॉल्युबल होता है, ठीक है। ये पाया कहाँ जाएगा, जैसे मिल्क वगैरह, मिल्क में ये प्रोटीन पाया जाएगा, ठीक है। तो एल्बुमिन हमारी सिंपल प्रोटीन होती है और ये क्या होती है, सॉल्युबल इन वाटर, ठीक है। नेक्स्ट प्रोटीन की बात कर लेते हैं तो ग्लोबुलिन आ जाता है, ठीक है। ग्लोबुलिन प्रोटीन क्या होता है, इनसॉल्युबल इन वाटर, यानी ये वाटर में सॉल्युबल नहीं होता है, but soluble in new, neutral salt solution. लेकिन न्यूट्रल सॉल्ट जो सोल्यूशन होता है उसमें ये प्रोटीन क्या होती है, सॉल्युबल होती है। आगे देख लेते हैं, ग्लूटेलिन्स प्रोटीन की बात कर लेते हैं। तो ये जो प्रोटीन होती है ये भी एक हमारी सिंपल प्रोटीन है। ये क्या होगी कि soluble in dilute acid और बेस, ठीक है। तो ये एसिड, ये क्या होगा कि ये जो सिंपल प्रोटीन होगी ये हमारी क्या होगी, किसमें सॉल्युबल होगी, लेकिन क्या किसमें, या तो डाइल्यूट एसिड हो या फिर डाइल्यूट बेस हो, उसमें ये प्रोटीन सॉल्युबल है। उसके बाद बच्चों बात करते हैं प्रोलैमिनेज प्रोटीन की, ठीक है। प्रोलैमिनेज क्या होती है कि insoluble in H two O and salt solution. तो ये जो प्रोटीन होती है प्रोलैमिनेज, ये प्रोटीन क्या होती है कि चाहे वाटर हो या फिर सॉल्ट सोल्यूशन हो, इन दोनों में क्या रहेगी, इनसॉल्युबल रहेगी। लेकिन अगर हम बात करते हैं कि soluble in 80% ethanol solution, ethanol solution में ये क्या होगा, 80% सॉल्युबल है, ओके। उसके बाद एल्बुमिनोइड्स प्रोटीन की बात कर लेते हैं। तो ये क्या होगी, insoluble in all neutral solvent, dilute acid और बेस। तो इसमें क्या होगी कि ये प्रोटीन हमारी इनसॉल्युबल होगी। तो ये हमारे सिंपल प्रोटीन था। तो बेसिकली हमने जान लिया सिंपल, सिंपल प्रोटीन वो होते हैं जिनको हाइड्रोलाइसिस कराएं तो उनसे अल्फा एमिनो एसिड बन जाए, ठीक है। अल्फा एमिनो एसिड जब बन जाएगा तो वो हमारी सिंपल प्रोटीन में आ जाएगी। यहाँ पर हमने कुछ सिंपल प्रोटीन के बारे में जान लिया। आगे चलते हैं, कंजुगेटेड प्रोटीन्स की बात कर लेते हैं। तो कंजुगेटेड प्रोटीन का मतलब होता है कि जो दो प्रोटीनों के मिलने से बने, ठीक है। किससे मिलने से बने, दो प्रोटीनों के मिलने से बने, ठीक है। कंजुगेट हो जाए, एक प्रोटीन इधर से एक प्रोटीन उधर से और कंजुगेट हो गई तो एक प्रोटीन बना ले, ठीक है। दो चीज़ों के मिलने से जब इसमें होता है क्या है, they contain a non protein part attach to the simple protein. ये बनते कैसे, इसमें एक नॉन प्रोटीन पार्ट जो होगा वो सिंपल प्रोटीन से अटैच होगा। एक नॉन प्रोटीन पार्ट आएगा और एक सिंपल प्रोटीन के साथ जब ये अटैच हो जाएगा तो ये क्या बनाएगा, ये कंजुगेटेड प्रोटीन, यानी दो चीज़ों के जुड़ने से कंजुगेट हो जाएगी। एग्जाम्पल की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर एक प्रोटीन दी गई है जिसे हम लोग बोलेंगे ग्लाइकोप्रोटीन, ठीक है। अब देखिएगा ग्लाइकोप्रोटीन बनेगी कैसे, तो कार्बोहाइड्रेट और प्लस प्रोटीन। तो जब कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन आपस में मिलेंगी तो क्या बनेगा यहाँ पर, यहाँ पर बनेगा ग्लाइकोप्रोटीन। तो देखो दो चीज़ों के मिलने से बन नहीं है, जिसमें एक क्या है, एक हमारा नॉन प्रोटीन पार्ट है और दूसरा हमारा क्या है, सिंपल प्रोटीन है, और इन दोनों के मिलने से एक प्रोटीन बन गई जिसे हम लोग कंजुगेट प्रोटीन बोलेंगे।
आगे हम बात कर लेते हैं फॉस्फो proteins. फॉस्फो proteins की इसमें क्या होगा, तो एक तो इसमें फास्फेट आ गया नॉन प्रोटीन, और यहाँ पर एक प्रोटीन आ जाएगी, तो ये फास्फो प्रोटीन बना लेगा। उसके बाद में बच्चों बात कर लेते हैं लिपोप्रोटीन, तो ये लिपिड्स और प्रोटीन के मिलने से बनेगा, ठीक है, तो ये भी एक कंजुगेट प्रोटीन का एग्जाम्पल है। उसके बाद अगर यहाँ पर हम बात कर लेते हैं क्रोमोप्रोटीन, तो क्रोमोप्रोटीन क्या होगा, क्रोमोपिगमेंट होगा और प्लस प्रोटीन, इन दोनों के मिलने से जो प्रोटीन बनेगी उसको बोलेंगे क्रोमोप्रोटीन, जो क्रोमोसोम्स वगैरह में पाई जाती हैं। अब देखो, अब अगर हम न्यूक्लियोप्रोटीन की बात कर लेते हैं तो न्यूक्लियो न्यूक्लिक एसिड होता है इसमें और प्रोटीन। जब न्यूक्लिक एसिड प्रोटीन से मिलता है तो ये क्या बनता है, न्यूक्लियोप्रोटीन बनता है, जैसे क्रोमोसोम्स है ना और वायरस, इनमें जो ये प्रोटीन देखने को देख आपको मिलेगी। उसके बाद हम डेरिवेट प्रोटीन की बात करते हैं। डेरिवेट प्रोटीन क्या होती है समझ लेते हैं थोड़ा सा। Derivate proteins are obtained by the partial acid, alkalines or energy, sorry enzyme है यहाँ पर, enzyme hydrolysis of simple or conjugated protein, ठीक है। जब इसमें क्या होता है कि यहाँ पर बताया गया है कि डेरिवेट प्रोटीन आर ऑब्टेन कैसे बनती है, बाय द पार्शियल एसिड, या तो पार्शियल एसिड हो या फिर एल्कलाइंस हो या फिर एंजाइम्स हो। जब इनका हम हाइड्रोलाइज कराते हैं, hydrolysis of simple or conjugated protein, simple या फिर कंजुगेटेड प्रोटीन के साथ जब इनका हाइड्रोलाइसिस कराएंगे तो यहाँ पर जो प्रोटीन बनेगी वो हमारी कौन सी प्रोटीन हो जाएगी, डेरिवेट प्रोटीन हो जाएगी, ठीक है। इसमें आती कौन कौन सी प्रोटीन है, तो नंबर एक पे आती है प्रोटियोज, है ना, पेप्टोन्स और पॉलीपेप्टाइड्स, ये इसके एग्जाम्पल हैं। तो आज के लेक्चर में हमने सिर्फ क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ा और वो भी केमिकल कंपोजिशन के बेस पे। नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके आगे का और डिस्कस करेंगे। तो आज के लिए इतना रखते हैं। Thank you for this class.